नमस्कार दुनिया समाचार में आपका स्वागत है पेश हैं आज की प्रमुख खबरें किसानों तक परियाप पानी पहुँचा तो मिट्टी उगले की सोना पंजाब के गाउं हुसेनी वाला में शहीद भगफ सिंग और अन शहीदों को शुर। पुदान जली देते हुए पुदान मंत्री नरेंद्र मूदी ने कहा कि जादा उपच के लालच में धर्टी अपनी ताकत खो रही है रासाइनिक खाद और क्यूटना शकों के ज्यादा इफ्तेमाल फे जमीन को नुकसान पहुँच रहा है उन्होंने कहा कि किसानों तक पर्याप पानी पहुँचेगा तो जमीन सोना उगलेगी भगस सिंग जैसी वासंती पगड़ी पहने मोदी ने कहा कि भगस सिंग का नाम ही लोगों को देश के लिए मरने मिटने की प्रेड़ना देता है सेवा के लिए धर्मानतरण क्यों ग्रिह मंतरी राजनाज सिंग ने कहा सवाल किया कि क्या धर्मांतरण में संलिप्त हुए बिना लोगों की सेवा नहीं की जा सकती सिंग ने कहा कि घर बापसी और धर्मांतरण के बारे में कभी-कभी अभवाएं पहलती हैं और विवाद होते हैं उन्होंने कहा कि किसी भी प्रकार का धर्मांतरण होना ही क्यों चा कि पार्टी की 28 मार्च को होने वाली राफ्टी परिस्ट की बैठक में योगेंदर यादव और प्रशांत भूशन को परिस्ट से हटाया जा सकता है। सूत्रों के नुसार दोनों के नाम का प्रफ्टाव खुद अर्विंद केजरी वाल करने वाले हैं जबकि मद्दान के बाद इस पर फैफला किया जाएगा। सूत्रों के मताबिक इस दोरान पार्टी के राफ्टी सेयोजग अर्विंद केजरी वाल बैठक की अद्यक्ष नहीं करते हुए अद्यक्ष पत के लिए कुमार विश्वास के नाम का प्रफ्ताव रखेंगे। इससे पहले केजरीवाल को राफ्टी संयोजग पत्से हटाने के लिए साजिस रचने के आरूपों के बीच यादव और भूशन को चार मार्च को पार्टी की पी-ए-सी से निकाल दिया गया था मोदी ने नवाज को चिठी लिख कर दी आतंकबाद पर नसीहत पाकिफ्तान के प्धान मंतरी नवाज शरीफ को लिखे पत्र में प्धान मंतरी नरेंदर मोदी ने आतंकबाद पर नसीहत डे डाली पाकिफ्तान के राफ्टी लिवस के मौके पर सौंबार को लिखे बढ़ाई पत्र में मूदी ने कहा पैंतालीस बास ही पधानाचारी को ग्रिफतार किया है चात्रा के साथ यह ने उत्पूर्डन इसलिए किया गया क्योंकि वह तीन हजार रुपए फीफ नहीं फर पाई थी यह थे अब तक के मुखे समाचार और ज्यादा जानकारी के लिए लॉग इन कीजिए हमारी वेबसाइट www.webdunia.com नमस्कार